और खबर ghaziabad से लेते हैं, जहां पर एक महिला ने अपनी घरेलू सहायिका पर रसोई में एक बर्तन में पेशाब करने और उसे आटा गूंथ कर रोटी बनाने का आरोप लगाया। महिला ने क्रॉसिंग रिपब्लिक थाने में मुकदमा दर्ज कराया है। पुलिस को अब इस बात की शिकायत दे दी गई है। महिला ने बताया कि घरेलू सहायिका रीना करीब 8 साल से उसके यहां खाना बनाने का काम कर रही है। 14 अक्टूबर को उन्होंने कैमरे में रिकॉर्डिंग को देखा कि रीना रसोई के बर्तन में पेशाब कर रही है। इसके बाद उसने उसी से आटा गूंथकर रोटियां बनाई। पुलिस अब मामले की जांच पड़ताल में जुट गई है। तो नौकरानी की करतूत का खुलासा हुआ। इस घर में सीसीटीवी कैमरे लगे हुए थे और 8 साल से नौकरानी इस घर में काम कर रही थी, लेकिन अचानक जब सीसीटीवी कैमरे को देखा गया तो उसमें साफ तौर से देखा कि किस तरह से एक बर्तन में इस महिला ने पेशाब किया और फिर उसी से आटा गूंद कर रोटी बनाई। आप समझ सकते हैं किस तरह से ये घरेलू सहायिका पिछले 8 साल से खाना बना रही थी और इस तरह की हरकत के बाद अब इस बात की शिकायत थाने में की गई है। इसके खिलाफ एफआईआर दर्ज कराई गई है। पूरा मामला ghaziabad के क्रॉसिंग रिपब्लिक का बताया जा रहा है, जहां पर यूरिन मिलाकर रोटियां बनाने का यह मामला सामने आया। ये कोई पहला मामला नहीं है, इससे पहले हमने अलग अलग जगहों पर इस तरह के मामले देखे हैं जहां पर इस तरह की हरकत की गई है। और अब ये एक घर में सहायक नौकरानी के तौर पर काम करती थी, जहां पर उसने ये कुकृत्य किया है। और इसी पर बातचीत करने के लिए अमित राणा इस वक्त हमारे साथ जुड़ गए हैं। अमित, अगर इस पूरे मामले की बात की जाए, 8 साल से जो काम करने वाली थी वो खाना बना रही थी इस घर में, और इस तरह की हरकत अब उसकी कैमरे में कैद हो गई है। अब आगे किस तरह की कार्रवाई और जो घर के मालिक है उन्होंने किस तरह से अब इस पूरे मामले को पुलिस के पास रखा है?
जी बिल्कुल नीलू, आपको बताना चाहूंगा थाना क्रॉसिंग रिपब्लिक का ये मामला है पूरा, जहां एक घरेलू सहायिका है उस पर जो घर की मालकिन थी उन्होंने आरोप लगाया कि वो अपने मानव मूत्र मिलाकर उनको आटा गूंथ के उससे रोटी बनाकर उनको दिया करती थी, जिसका उन्होंने वीडियो भी वायरल किया है। इस वीडियो में भी आप साफ तौर पर देख सकते हैं किस तरीके से जो घरेलू सहायिका है, घर में काम करने वाली नौकरानी है, बर्तन से बर्तन निकाल रही है रसोई से और वहीं पर अपना पेशाब करने के बाद उसी से आटा गूंदने के बाद रोटियां उसकी बनाई जा रही हैं। इसको लेकर जो पीड़ित परिवार है उसने पुलिस में लिखित शिकायत भी दी है। पुलिस ने एफआईआर दर्ज कर ली है और पूरे मामले की जांच की बात भी पुलिस द्वारा कही जा रही है। लेकिन बड़ी चीज ये आती है लीलू सामने कि आखिरकार ये किस सोच के लोग हैं, जो किस मानसिकता के ये लोग हैं जो इस तरह का कुकृत्य करते हैं, जबकि प्रदेश सरकार इस मामले को गंभीरता से ले रही है। खुद मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने ये कहा था कि खाने पीने की चीजें मिलावट करने के वालों के खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाएगी और कानून लाने की बात भी कही जा रही है।
बिल्कुल अमित, अभी तो हमने मार्केट में, बाजार में इस तरह की हरकत देखी।
बावजूद उसके एक के बाद एक नए मामले देखने को मिलते हैं।
आप तो ये देखिए, ये सहायक खाना बनाती थी वहां पर और उस घर में काफी दिनों से काम करती थी, उसकी ये हरकत है। क्या इसको लेकर इस जो काम करने वाली है उससे पूछताछ हुई है?
जी बिल्कुल, पुलिस का कहना है कि आरोपी जो गृह सहायिका है उसको भी हिरासत में लिया गया है, उसे पूछताछ की जा रही है। वहीं दूसरा बड़ा सवाल लीलू ये खड़ा होता है कि अब तक हम सिर्फ बाजार की जो चीजें थे उसमें मिलावट की बात किया करते थे। अगर ghaziabad की ही मैं बात करूं तो ghaziabad में एक मामला आया था जिसमें जूस में पेशाब मिलाकर पिलाया जा रहा था। लेकिन अगर मैं बात करूं सिर्फ ghaziabad की, दिल्ली एनसीआर स्थित ghaziabad में जहां गगनचुंबी इमारतें हैं, न्यूक्लियर फैमिली यानी कि जो एकल परिवार है वो यहाँ रहते हैं, तो पत्नी और पति दोनों ही काम करने वाले होते हैं, तो ऐसे में घर में घरेलू सहायिका भी रख ली जाती है। लेकिन जिस तरह की हरकत ये सामने आई है उसको देखकर तमाम लोग हैरान भी हैं और इस बात को कहीं ना कहीं सोचने को मजबूर भी हो जाएंगे कि आखिरकार घर में घरेलू सहायिका रखी जाए या नहीं रखी जाए। ये तो गनीमत इस बात की रही कि उनके घर में सीसीटीवी कैमरा लगे हुए थे और जो महिला है वो मोबाइल से ही उसको ऑपरेट किया करती थी, जिसमें पूरी की पूरी उसकी जो घटनाक्रम रहा, जो कुकृत्य रहा, वो उसमें सारा रिकॉर्ड हो गया और उसने महिला ने पुलिस।
बिल्कुल, सबसे बड़ी बात यह किस तरह की मानसिकता है और किस तरह की मानसिकता वाले लोग इस तरह की हरकत करते हैं और इन पर तो सख्त से सख्त कार्रवाई होनी ही चाहिए। बहुत बहुत शुक्रिया आपका अमित, हमारे साथ जुड़ने के लिए।